जातीय जनगणना की रिपोर्ट पब्लिश हो चुकी है और इसके साथ ही साथ बिहार में मुस्लिम मुख्यमंत्री बनाने की मांग भी उठने लगी है। जी हाँ, सोशल मीडिया पर यह ट्रेंड कर रहा है, खासकर ट्विटर पे। अब देखिए, जब मुसलमानों की बात होगी तो सबसे बड़े नेता जो मुसलमानों के देश में है owaisi साहब, उनका जिक्र हम करना कैसे भूल सकते हैं। और बिहार में इन दिनों उनकी पार्टी जो है AIMIM, वो बेहद प्रयास कर रही है, मेहनत कर रही है। 2020 के विधानसभा चुनाव में इसका फलाफल भी दिखा। सीमांचल की पांच विधानसभा सीटों पर AIMIM के विधायक जीत जाते हैं। दो दर्जन से ऐसे अधिक सीट होते हैं जहां पर तेजस्वी यादव के प्रत्याशियों को हारना पड़ता है और उसका कारण बनते हैं owaisi. जी हाँ, AIMIM। अब देखिए, जो जातीय जनगणना की रिपोर्ट आई है ये कैसे इंपैक्ट डालेगी AIMIM की राजनीति पर, इसी पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। जो रिपोर्ट आई है इसमें अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी 36% है, यानी 36.1%, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी 27% है, अनुसूचित जाति 19.65 फीसदी, अनुसूचित जनजाति 1.68 फीसद है। इसके साथ ही साथ जाति आधारित सर्वे में धर्म के आधार पर भी आबादी बताई गई है। इसके मुताबिक बिहार में 21 वर्षों में हिंदुओं की भागीदारी जितनी घटी है उतनी ही मुसलमानों की आबादी बढ़ी है। मतलब 2001 का जो सेंसस हुआ था उसमें जितने प्रतिशत हिंदू आए थे उनमें अब कमी आई है, हिंदुओं की संख्या बिहार में घटी है और उसी अनुपात में मुसलमानों की संख्या जो है वो बिहार में बढ़ी है। जी हाँ, बिहार सरकार की ओर से जारी जाति आधारित सर्वे का जो रिपोर्ट है उसमें 2001 में हिंदुओं की आबादी जो है वो तिरासी दशमलव दो प्रतिशत बताई गई थी, यानी 2001 में हिंदुओं की आबादी बिहार में 83.2% था, जो कि अब घटा है। कितना घटा है? तो 1.2% और अब यह घटकर इक्यासी दशमलव नौ नौ प्रतिशत रह गया है। तो ये हिंदुओं की आबादी की बात हुई। अब इसके अलावा मुसलमानों की बात करें तो मुस्लिमों की आबादी में 2001 की तुलना में बढ़ोतरी हुई है। 2001 में मुस्लिमों की आबादी बिहार में 16.5% थी, जो कि अब 1.2% बढ़कर 17.7% हो गई है। तो वर्तमान आंकड़े और 2001 की तुलना करें तो कुल प्रतिशत में मुस्लिम और बौद्ध धर्म के लोगों को छोड़कर सभी धर्मों के लोगों में कमी आई है। हालांकि देखिए, बौद्ध धर्म में जो बढ़ोतरी हुई है वो अप्रत्याशित है, लगभग 5 गुना जनसंख्या जो है वो बौद्ध धर्म के लोगों का 2001 की तुलना में 2023 में बढ़ गया है। अब सवाल उठता है कि इसका फायदा owaisi को कैसे मिलेगा, लेकिन इससे पहले आप जान लीजिए कि बिहार में हिंदुओं की आबादी 2001 में छः करोड़ नब्बे लाख छिहत्तर हजार नौ सौ उन्नीस थी और अब इनकी संख्या दस करोड़ इकहत्तर लाख बिरानवे हजार नौ सौ अंठावन है। तो इस तरह इक्कीस वर्षों में, इक्कीस सालों में हिंदू की जो संख्या है वो पचपन दशमलव एक सात प्रतिशत बढ़ी है। वहीं इन्हीं वर्षों में मुस्लिम आबादी जो है वो अड़सठ दशमलव सात प्रतिशत बढ़ी है। यानी 2001 की जनगणना के अनुसार बिहार में मुसलमानों की संख्या एक करोड़ सैंतीस लाख बाईस हजार अड़तालीस थी। जाति आधारित गणना 2022 में अब मुसलमानों की संख्या दो करोड़ इकतीस लाख उनचास हजार, माफ कीजिएगा, उनचालीस हजार नौ सौ पच्चीस बताई गई है। तो इससे आप इस बात का आकलन कर सकते हैं कि जो एक दशमलव दो प्रतिशत हिंदुओं की आबादी कम हुई है वो मुसलमानों की बढ़ी है, मतलब मुस्लिम की आबादी बिहार में बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं ये एक बेहद शुभ संकेत owaisi के लिए हो सकता है। असदुद्दीन owaisi जो है वो इन दिनों काफ़ी प्रयास कर रहे हैं, काफ़ी मेहनत कर रहे हैं बिहार में, खासकर जो सीमांचल का सीट है, जो कई सीट हैं, पूर्णिया कह लीजिए, कटिहार कह लीजिए, अररिया कहिए, सुपौल कहिए, कोसी सीमांचल के बेल्ट में काफ़ी ज़्यादा उनका प्रभाव भी देखने को मिल रहा है। तो सीमांचल के चार जिले अररिया, कटिहार, किशनगंज और पूर्णिया, यहाँ पर आ, ऐसी कई सीटें हैं जिस पर owaisi जो है वो अपना इम्पैक्ट डालते हैं। तो बिहार में मुसलमानों की आबादी बढ़ना असदुद्दीन owaisi के लिए एक बेहद शुभ संकेत है। और सबसे बड़ा जिस एमओआई समीकरण की बात लालू प्रसाद यादव कर रहे हैं, कल ही उनका ट्वीट आया कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी ही हिस्सेदारी, तो मुसलमान वोट जो है वो अब राजद के साथ रहेगा नहीं रहेगा। हालांकि देखिए सत्रह प्रतिशत मुसलमानों की आबादी है, साढ़े चौदह प्रतिशत के आसपास यादवों की आबादी है, तो इन दोनों को जोड़कर करीब इकतीस बत्तीस प्रतिशत पर दावा राजद करते रही है, लेकिन धीरे धीरे वो तिलिस्म जो है वो टूट रहा है। मुसलमानों का मोह भंग राजद से हो रहा है और धीरे धीरे उनका इन्फ्लुएंस जो है वो असदुद्दीन owaisi की पार्टी AIMIM की तरफ बढ़ रहा है। तो एक तरफ मुसलमानों की बढ़ती संख्या, दूसरी तरफ owaisi की एंट्री, कई तरह के दांव पेच जो है वो आने वाले दिनों में दिख सकते हैं। लेकिन ट्विटर पर मुस्लिम मुख्यमंत्री की मांग जो है वो ट्रेंड जरूर कर रही है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।